नमस्कार आप देख रहे हैं दैनिक भासकर उत्राखन उत्तरप्रदेश कॉंग्रेसियों ने एक प्रेस्ट वार्ता का आयोजन कर रंजीत रावत के बयान की तीखी आलोचना की पूरु मुख्यमंत्री हरीश रावत के खिलाफ अभद्र बयान को लेकर कॉंग्रेसियों में खासा आकर वोश्वयाप्त है कॉंग्रेसियों ने आरोप लगाया कि रंजीत रावत सलट विधानसभा छोड़ कर मैदानी विधानसभा में आये हैं जिसे पहाड के लोगों ने भकोडा खोशित कर रखा है। वह पूरु मुख्यमंत्री हरीश रावत जैसे बड़े नीटा के खिलाफ अशोभनी ये बयान देकर कॉंग्रेस सहत बुज़ुर्गों का अपमान कर रहे हैं। खटीमा से के दारसोंकर की रिपोर्ट धनेवाद। कि ऐसे आदमी को तुरंट मैं प्रिदम जिंगी से निविदन करता हूं कि निकाल कर कॉंग्रेस पार्टी को तुवारा से प्रदेश में अरिश रावत जी की नेश्वर्ट में ख़़ा करें किस्टे की कॉंग्रेस सरकार आसे। कॉंग्रेस का बस पार्टी कॉंग्रेस का बसमा सूरें रावत जी के दो साल के कारिगाल में इसने सरकार को पूरा बदनाम करना का प्रियास किया। आज ये बैटक रखी है रावत के उस बयान के खिलाब रखी जिसमें उन्होंने कहा था कि हरीस रावत जी उम्र के ऐसे पढ़ाव में पहुंच गया है जहां से उनका मांसिक संतुलन बिगड़ गया है और उन्हें अब राणी जी सन्यास लेना चाहिए इसके खिलाब हमने ये बैटक रखी है हमारा ये कहना है कि कांगरिस के एक तृतित दिनी के नेता रंजीत रावत जो की पूर्व में अपनी कारिशहली से विबादी तरहा है जो सल्ट विधान स कर रही है और पिर्टम चिंग से मां करें कि रंजीत रावत से बयान की बापसी दिलवाई जाए उससे केट परकड़ करवाए जाए और अगर ऐसा नहीं होता तो तुरंप ऐसे आदमी को कांगरिस से निकाला जाए जिससे की कांगरिस से को बुजूबों के अपमान के खिल